रख होसला वो मंजर भी आएगा प्यासे के पास चल कर समंधर भी आएगा ठकर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर ठकर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा हलो दोस्तों तो जैसे कि आप सबी लोग जानते हैं उतकर्स एब के बारे में उतकर्स यूटूब चैनल के बारे में उतकर्स हमेशा सही हर काम में आगे रहा है चाहिए वो शिक्षा की बात हो या फिर किसी की सहायता करने की उतकर्स की जितनी तारिफ की जाए उतनी कम है उतकर्स की हर faculty हर team बहुत ही अच्छी है चाहिए वो teacher की बात हो या फिर technical team की बात हो सब जी तोड मेहनज करते हैं मैं उतकर्स app की बात करूँ तो उतकर्स से मैंने SSE का course लिया था जहां से आप पढ़ करके फिरी में ही अपनी एक गौर्मेंट जोब ले सकते हैं जैसे कि हर एक्जाम के पांच-पांच टेस्ट फिरी हैं डेली करेंट अफेट की PDA फिरी मिलती है डेली करेंट अफेट का रिविजन टेस्ट मिलता है तो अगर आप सिद्द से महनत कर सकते हैं दिलो दिमाग से पढ़ सकते हैं तो फिरी में भी उतकर से पढ़ करके आप अपनी सीट पकी कर सकते हैं अब मैं बात करू हमारे बबबर से निर्मल सरक के बारे में तो उनका तो क्या ही कहना हर रोज कुछ ना कुछ नया करते रहते अपने सेर सेरियों को बैस्ट से बैस्ट देने की कोसिस करते हैं और निर्मल सरकातों मैं सुक्रिया अदा करना चाहूंगी कि उन्होंने इतना अच्छा इतना बैस्ट एजुकेसनल प्लेटफॉम तयार किया जहां पर हर इस्टुडेंट्स के सपनों को पूरा करने के लिए जीत और बहनत की जाती है और अब मैं आती हूँ यहां पर अपनी फूल पत्ती वाली क्लास पर गोरव सर की फूल पत्ती वाली क्लास पर जिसने यूट्यूब पर धू मचा रखी है द्वन्द कहां तक पाला जाए, युद कहां तक टाला जाए, तू राना का वणसद है, फैंक भाला जहां तक जाए गौरव सर की फूल पती वाली कलास तो ऐसी कलास है कि उस कलास में सुबह सुबह इतना ज्यान और मोटिवेशन मिलता है कि पूरे दिन मन पढ़ाई में ही लगा रहता है सर और उनकी टीम में इतना जुनून है कि सुबह सुबह सर्दियों कि जिस टाइम में सब लोग सोना चाते हैं उस टाइम वो मिलकर के अपने रसगुलों को उनकी मंजिल तक पहुंचाने में लगे हुए होते हैं और गोरव सर तो सबी के दिल में इस परकार भज चुके हैं कि हमारे साथ साथ हमारे घर वाले भी उनकी कलास को देखते हैं और कभी भी मैंने गोरव सर के चेरे पर उदासी नहीं देखी मायूसी नहीं देखी यही चीज मुझे सबसे अच्छी लगती है बेस्ट लगती है और गोरसवर ने तो हमें ऐसा बना दिया है कि इस बार मुकाबला टककर का होगा पेपर की खोपड़ी में तो छेद करके रहेंगे और डीजे तो पडोश के घर के आगे ही बज़ेगा जब उतकर्स जैसे संसान हम इस्टूइंट के साथ है तो पेपर की खोपड़ी में तो छेदे खोपके रहेगा आज उतकर्स हर सेर, हर गाम, हर ढानी में पहुंच चुका है अपने दम पर, अपने काबलियत पर जहां पर हर स्टूइंट के सपनों को पूरा करने के लिए उनको मंजिल तक पहुंचाने के लिए जीत और मेहनत की जाती है अंत में मैं यही कहना चाओंगी उतकर्स की पूरी टीम के लिए कि मंजिल ने होसलों से कहा तेरे बस की बात नहीं मंजिल ने होसलों से कहा तेरे बसकी बात नहीं होसलों ने मंजिल की आखों में आखे डालके बोला चल जुटी तेरी इतनी ओकात नहीं धन्यवां